हाय एवरीवन, तो आप सभी के कहने पर और आप सभी की क्वेरी थी, सभी को ये प्रॉब्लम आ रही थी कि भैया एक वीडियो DAE पर बनाओ, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी पर। इसमें क्या है, वीडियो भी कम है यूट्यूब पर भी, और इसका क्या है, अब गत लास्ट ईयर से MTS वालों को भी इसके अंदर डिपार्टमेंट में ले रहे हैं। तो इसके ऊपर पहले वीडियो नहीं थी, किसी को पता भी बहुत कम लोगों को है इस डिपार्टमेंट के बारे में कि क्या-क्या काम करना पड़ता है। तो मैं आप सभी को इस वीडियो में सारी इंफॉर्मेशन दूंगा, कितनी वर्क, मतलब कितने Working days होते हैं, क्या नाइट शिफ्ट भी होती है, और इनके काम अपन को क्या करना पड़ता है, और इसका promotion क्या होता है, सारी चीज़ें बताऊंगा मैं आप सभी को। तो सबसे पहले तो मैं बता दूं आपको कि देखो, इसमें जो आपके ऊपर जो अधिकारी होंगे, जो ऑफिसर्स होंगे, एक तो वो डिप्लोमा से जाते हैं, जिसकी ग्रेजुएशन या स्पेशल ऑटोमिक के अंदर डिप्लोमा होता है, आई उससे जाते हैं, या आईटीआई से जाते हैं, या इंजीनियरिंग से। जो भी आपके सीनियर होंगे ना, वो आईटीआई में या तो टेक्नीशियन होंगे, technician C, technician B, technician A, ये होंगे, या इंजीनियरिंग होंगे, या साइंटिस्ट होंगे, ये आपके सीनियर्स होंगे। और इनके असिस्ट, मतलब इनकी जो, इनको जो भी काम करवाना होगा ना, वो आपके थ्रू होगा। मतलब जैसे इनकम टैक्स में है, अब इनकम टैक्स ऑफिसर है तो उसके नीचे टीए होता है ना, तो टीए को जो काम मिलता है वो MTS करता है। इस प्रकार जो ये डिप्लोमा से, आईटीआई से, इंजीनियरिंग से जो सीनियर्स आपके, वो आपको काम करवाएंगे। मतलब उ-, उनका आपको असिस्ट करना पड़ेगा कि ज-, जैसे अभी इसके अंदर मैं बताऊं आपको क्या होती है, इसमें क्या है, लेबोरेटरीज होती है, बहुत सारी लेबोरेटरीज होती है, उनका अलग-अलग इंचार्ज दिया होता है। किसी को मतलब मान लो इंजीनियर सेक्शन में तो engineer section A, engineer section B, ऐसे अलग-अलग सेक्शन में डिवाइड होता है। और जो भी सेक्शन होता है उसके अंदर जो आपका इंजीनियर, जो साइंटिस्ट होगा, उसके अंडर में आप होंगे, और आपको क्या करना पड़ेगा, उनका ध्यान रखना पड़ेगा। कौन सी, जैसे कोई इंजीनियर को, उसको अगर मान लो लेबोरेटरी में किसी चीज़ की आवश्यकता पड़ती है तो आपको बोलता है, तो आपको लाना पड़ेगा। ये काम हो गए। अब ये मानो कि मान लो लेबोरेटरी में कोई साफ़ सफाई वाला प्राइवेट या कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पर लेबर आता है, तो उसे आपको साफ़ सफाई भी करवानी पड़ेगी, यह आपकी जिम्मेदारी होगी। क्योंकि देखो आपका सीनियर्स है, वो आपके ऊपर, मतलब आपको आपके ऊपर डिपेंड होगा कि आपको साफ़ सफाई करवानी पड़ेगी किसके थ्रू, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे या प्राइवेट लेबर आएगा उसके थ्रू आपको साफ़ सफाई वगैरह सारा मैनेजमेंट ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे शिफ्ट ख़त्म होती है तो सारा सामान जहाँ भी है उसको एडजस्ट मैनेज अच्छे तरीके से एक कंपाइल ऑर्डर में रखना पड़ेगा। ये चीज़ें आपको करना पड़ेगी। अब काम तो ये हो गया आपकी काम क्या होता है। अब शिफ्ट बता दूं मैं आपको, ये दो शिफ्ट में होती है। जैसे सीजीएल में होता है ना, पीएसए में पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट, उसमें डे और नाइट दोनों शिफ्ट में काम होता है ना। इस तरह इसमें भी दोनों शिफ्ट में काम होगा। लेकिन ये दिक्कत मत करो कि आपको जैसे पीएसए के अंदर क्या होता है, जैसे अगर जिसकी नाइट में ड्यूटी लगती है ना, तो उसको अगले दिन चौबीस घंटे के लिए रेस्ट देते हैं। इसी प्रकार इसमें होगा, अगर आपकी नाइट ड्यूटी लगती है ना, तो अगले दिन ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए रेस्ट होता है, उसके बाद ड्यूटी नेक्स्ट डे जारी रहती है। तो ये होता है, इसकी दिक्कत नहीं लेने की सर, अगर डे में भी लग रही है, नाइट में ड्यूटी लग रही है तो आपको ट्वेंटी फोर आवर्स का रेस्ट दिया जाएगा, उसके बाद ड्यूटी लगेगी। और वीकली ऑफ होता है, अगर दिन में ड्यूटी लग रही है तो एक वीकली ऑफ आएगा आपके, ये रहता है। ये हेड क्वार्टर से मैंने जान, हेड क्वार्टर पे जो भी मतलब एम टी एस लगे हुए थे लास्ट टाइम, उनसे लिए मैंने। अब इसकी अलग अलग ब्रांचें भी होती है। देखो एक तो Bhabha atomic research centre BARC Mumbai में, ये Indira Gandhi centre of atomic research I C R Kalpakkam Tamil Nadu में है। तो ये जो पांच है ना एटॉमिक, ये मेन हेड क्वार्टर है, मतलब यहाँ पर बड़े बड़ी, मतलब ये जहाँ भी बनी होगी ना वहाँ बहुत बड़ा स्पेस होगा और शहर से थोड़ी दूर हट के बनती है, मतलब जहाँ पर किसी प्रकार का यहाँ से क्या है भी कोई भी चीज़ अगर ऐसी हो जाए ना तो उसके लिए मतलब एक स्पेसिफिक वहाँ पर पॉपुलेशन या जनसंख्या ज़्यादा नहीं हो, ऐसे स्थान पर बनाई जाती है, तो वहाँ पर बनी हुई है। और अब देखो ये डिपार्टमेंट एक तो पहले से महत्वपूर्ण है क्योंकि डी ए ही है ना, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, ये डिपार्टमेंट डायरेक्ट प्रधानमंत्री इसके मतलब हेड होते हैं। और India which has been engaged in the development of nuclear power, देखो nuclear power technology, application of radiation technologies in the field of agriculture, medicine industry, इनके ऊपर काम करना पड़ता है, इसके अकॉर्डिंग ही काम होता है इसके अंदर। अब आपको एक तो मैंने काम बताया कि लेबोरेटरीज में लगा सकते हैं, दूसरा क्योंकि जूनियर परचेज असिस्टेंट होते हैं वहाँ, या स्टोर कीपर जहाँ भी सामान वामान लेके आ रहे हैं ना आप, वहाँ पर आपको स्टोर स्टोर कीपर बना देंगे, या आपका जो भी मेस मेस इंचार्ज है, मेस डिपार्टमेंट है, उसका इंचार्ज दे देंगे आपको। तो इस प्रकार का काम एम टी एस को इस डिपार्टमेंट में देते हैं। अब मैंने आपको बता दिया कि किस किस के थ्रू आपके सीनियर्स के होंगे, डिप्लोमा आई टी आई इंजीनियरिंग के थ्रू आपको काम क्या करना पड़ेगा, क्योंकि राउंड द क्लॉक जॉब होता है इसमें, दोनों शिफ्ट में होता है। अब करना ही पड़ेगा यार, जब सीजीएल वाला बंदा कर रहा है ना पीएसए के अंदर नाइट में भी ड्यूटी, तो एमटीएस को तो करना ही पड़ेगा। ये है प्रमोशन का बता दूं मैं आपको, इसमें प्रमोशन देखो आपकी चार पाँच साल हुए, उसके बाद एलडीसी एग्जाम देके, फिर असिस्टेंट यूडीसी, फिर इसके बाद डिवीजन क्लर्क, फिर सेक्शन ऑफिस। तो ये इस प्रकार से इसमें प्रमोशन होता है। तो मैंने प्रमोशन बता दिया आपको, वीकली ऑफ क्या रहता है, काम क्या करना पड़ता है, सारी इंफॉर्मेशन दे दिया आपको। तो देखो मैंने वीडियो किसी भी मतलब इस डिपार्टमेंट के लास्ट टाइम जो एमटीएस लगे थे उनके थ्रू बनाया है। तो आप बस ये रखो कि देखो मैंने वीडियो बनाई इतनी मेहनत से, तो आप बस अपना सपोर्ट दिखाना, ये मेरे लिए ही ना पर कि आप अपना सपोर्ट दिखाओगे ना, बस जो भी इस डिपार्टमेंट में सेलेक्ट हुए कैंडिडेट्स उन सभी को शेयर करना, और जिस भी ग्रुप में आप ऐड हुए वहाँ पर शेयर कर देना। टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।